अब हम ये जानेंगे कि ये जो अलग-अलग वायुमंडल के, पृथ्वी की सतह के ऊपर जो भी भाग हैं, जो भी सतह बने हैं, अलग-अलग लेयर्स हैं, अलग-अलग पार्ट हैं, इसमें कौन-कौन सी रासायनिक क्रियाएं होती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे क्षोभ मंडल के बारे में। तो क्षोभ मंडल के अंतर्गत हमने देखा कि इसमें बहुत सारे अवांछनीय ठोस हैं, गैस हैं, बहुत सारे ऐसे गैसेस ठोस किसी भी रूप में अलग-अलग अवस्था में पूरे वातावरण को प्रदूषित करती हैं। तो वायुमंडल की कुल मात्रा का जो 70% भाग जो होता है वो इसी ट्रोपोस्फियर में होता है। यहाँ पर कई प्रकार की क्रियाएं हम देखते हैं, जैसे यदि जीवाश्म ईंधन है वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। जैसे यदि हम लें कार्बन प्रेजेंट है तो कार्बन यदि ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है। यदि हम लें मेथेन को, मेथेन जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत है तो मेथेन यदि लेते हैं तो मेथेन का जब ऑक्सीजन से रिएक्शन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल बना। C H four plus two O two is equal to C O two plus two H two O. तो इस तरह से जो मेथेन है उसका ऑक्सीजन से क्रिया हुआ या फिर हम कह सकते हैं कि दहन हुआ और दहन होकर कार्बन डाइऑक्साइड और जल उत्पन्न हुई। तो इस ट्रोपोस्फियर में हम देख रहे हैं कि कई सारी और घटनाएँ होती हैं जिनकी वजह से प्रदूषक गैसें जो हैं वो वातावरण में फैलती हैं। जैसे यहाँ पर हम सल्फर डाइऑक्साइड या सल्फर ट्राइऑक्साइड कैसे बनता है यदि उसको जानने का प्रयास करें तो सूर्य के प्रकाश में जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है उससे सल्फर ट्राइऑक्साइड भी बन सकता है। जैसे सल्फर डाइऑक्साइड है टू एस ओ टू, यदि ऑक्सीजन से रिएक्ट हुआ ओ टू से क्रिया हुई इसकी तो ये बना टू एस ओ थ्री। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि ये जो एस ओ टू बना, इस एस ओ टू की जल से क्रिया होने पर एच टू एस ओ फोर बनता है। यानी यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड जल वाष्प से क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण कर सकता है। तो ये सारी क्रियाएं जो हम देख रहे हैं ये ट्रोपोस्फियर की क्रियाएं हैं, ट्रोपोस्फियर में होने वाली क्रियाएं हैं। ट्रोपोस्फियर में हम देखते हैं कि बहुत सारे जीवाणु होते हैं, उन जीवाणुओं द्वारा भी किसी यौगिक का विघटन हो सकता है। तो जैसे जीवाणु द्वारा जिन यौगिकों का अपघटन होता है, यदि जीवाणु उस यौगिक का अपघटन करते हैं तो एक तरह से ऑक्सीकृत करते हैं कह सकते हैं। तो चूँकि जो कार्बनिक यौगिक है, जनरली कार्बनिक यौगिक यानी उसमें कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, तो यदि कोई कार्बनिक यौगिक जीवाणु द्वारा विघटित होता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है और जल बनाता है।
ऐसे ही हमारे आसपास प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हरे पौधों में होती है। तो प्रकाश संश्लेषण जैसी बहुत ही इम्पोर्टेंट जो रिएक्शन होता है, जो कि एक पारिस्थितिक तंत्र का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक पार्ट होता है, तो ये भी इसी परत में होती है। कार्बन डाइऑक्साइड जल से क्रिया करता है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, क्लोरोफिल की उपस्थिति में बनता है यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट यानी C six H twelve O six और ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यूज़ भी हो रहा है और कई घटनाओं में हम देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड निकल भी रहा है। और यहाँ पर चूँकि जीवित जीव है तो जितनी भी घटनाएँ होती हैं लगभग हम देख रहे हैं कि जीवित जीवों में भी हो रही है और अजैविक घटकों के कारण भी कहीं-कहीं पर ये रिएक्शन जो है वो प्रभावित हो रही है। अगला जो लेयर है, अगला जो पार्ट है वो है समताप मंडल का या स्ट्रेटोस्फीयर का। इस स्ट्रेटोस्फीयर में बहुत सारी प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं भी होती हैं। तो ये जो प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, नाम से ही स्पष्ट है कि जो ऑक्सीजन का प्रकाश की उपस्थिति में रासायनिक विघटन होगा। तो यदि ऑक्सीजन का रासायनिक विघटन होगा तो O two is equal to O plus O, यहाँ पर एच न्यू है जो कि एक प्रकाश फोटॉन को यहाँ पे दर्शाता है। तो यहाँ पर ये नवजात ऑक्सीजन में विभक्त हुआ। अब ये जो नवजात ऑक्सीजन है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये फिर से प्रकाश रासायनिक क्रिया इसके अंतर्गत हो रही है, यानी फिर से इसमें ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हो रहा है। तो यहाँ पर प्राप्त होता है O2 यानी O2 अणु, इसके साथ एक ऑक्सीजन परमाणु जो कि उत्तेजित हम कह सकते हैं। तो O plus O plus O is equal to O2 plus O उत्तेजित एक परमाणु है ऑक्सीजन का, जो आगे और रिएक्शन को प्रभावित करेगा, ये यहाँ पर उत्पन्न होता है। अब यहाँ पर जो उत्तेजित ऑक्सीजन परमाणु होता है, ये परमाणु प्रकाश के दृश्य क्षेत्र में से अलग-अलग नैनोमीटर के अलग-अलग, जैसे 636, 630 या पाँच सौ अंठावन नैनोमीटर तरंग दैर्ध्य के विकिरण को ये निकालते हैं। तो इसे हम वायु दीप्ति भी कहते हैं, यानी इस तरह की जो घटना होती है इसे हम वायु दीप्ति कहते हैं। अगला जो रिएक्शन है प्रकाश रासायनिक घटना के अंतर्गत वो है ये जो नवजात ऑक्सीजन है, ये यदि फिर से इस पर एक फोटॉन पड़ता है यानी एच न्यू इससे रिएक्ट होता है, तो यहाँ पर ये ओजोन का जो उत्तेजित परमाणु है ये ऑक्सीजन आयन में और इलेक्ट्रॉन में परिवर्तित होता है, यानी ओ प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो ऑक्सीजन परमाणु है ये एक इलेक्ट्रॉन निकालता है और एक इलेक्ट्रॉन निकालकर ये ओ प्लस आयन में परिवर्तित हो जाता है।
अब यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो पुनः ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है और ओजोन लेयर में परिवर्तित होता है। यहाँ पर ओजोन बनता है। तो ऑक्सीजन परमाणु इसी भाग में फिर से ऑक्सीजन अणु से मिल जाता है और ऑक्सीजन अणु से मिलने के बाद ये ओजोन में परिवर्तित हो रहा है। तो O2 plus O is equal to ozone. तो ये ओजोन, अ, लेयर भी इस समताप मंडल में बनता है। अब यहाँ ओजोन बनने के बाद जब इस पर फिर से फोटॉन पड़ता है, एक विकिरण, तो ये यूवी रेज की उपस्थिति में हम कहें कि यूवी रेज की उपस्थिति में ये ओजोन विघटित होता है और O2 और ऑक्सीजन नवजात परमाणु के रूप में ये विघटित हुआ। तो ये O3 is equal to O2 plus O इसमें विघटित हो गया। अब यहाँ पर जो ये ऑक्सीजन निकला, नवजात ऑक्सीजन, ये नवजात ऑक्सीजन फिर से ओजोन से क्रिया करता है और जब O3 plus O करते हैं तो वापस हम देखते हैं कि ऑक्सीजन के ही दो अणु प्राप्त हो रहे हैं, O2 plus O2। तो किस तरह से हमने देखा कि ओजोन लेयर में ओजोन बनता है और यही ओजोन फिर से विघटित होता है और ऑक्सीजन और ऑक्सीजन अणु, दो अलग-अलग ऑक्सीजन अणु में ये परिवर्तित होता है। अब यहाँ पर कुछ दूसरे भी अणु हैं, जैसे कि नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये ओजोन के स्थायित्व के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। माने दूसरे जो गैसेस होती है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये भी ओजोन के स्थायित्व के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। इनके वियोजन को हम M द्वारा अतिरिक्त ऊर्जा अवशोषण द्वारा दर्शाया जा सकता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन, नवजात ऑक्सीजन, ऑक्सीजन अणु प्लस M से बनता है ओजोन प्लस M। तो ये जो हमने देखा कि जो अलग से ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये भी बहुत आवश्यक होता है ओजोन लेयर के बने रहने के लिए, यानी ये सारी गैसेस भी यहाँ पर सहायक होती है ओजोन लेयर के स्थायित्व के लिए। यदि कुछ हम स्पीशीज़ की बात करें, जैसे यदि हम देखते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड, ये भी समताप मंडल में होते हैं। तो हाइड्रोक्साइड यदि प्रेजेंट है तो भी ओजोन कैसे ये वियोजित होता है, ओजोन इनकी उपस्थिति में कैसे वियोजित होता है, यानी हम जो देखते हैं आज के समय में ओजोन लेयर का धीरे-धीरे डिप्लीशन हो रहा है, अपक्षय हो रहा है, तो उसके कारण यही सारे जो गैसेस होती हैं, यही सारे जो घटक होते हैं वो होते हैं। इन्हीं रिएक्शंस को हम देख रहे हैं यहाँ पर। तो ओजोन जब हाइड्रोक्साइड का जो उत्तेजित एक पार्ट है इससे रिएक्ट होता है, तो हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट होने के बाद ओजोन जो है वो बनाता है ऑक्सीजन और साथ में बनाता है एच ओ ओ उत्तेजित एक अणु बना, यहाँ पर एक मुक्त मूलक कह सकते हैं इसको। इसी प्रकार ओजोन जब नाइट्रिक ऑक्साइड से रिएक्ट हो रहा है तो O three plus N O से बनता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्लस ऑक्सीजन। अब ये जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्लस ऑक्सीजन बना, ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड फिर से ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है, नवजात ऑक्सीजन से, और बनाता है नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन। तो N O two plus O is equal to N O plus oxygen. तो ये जो पूरा रिएक्शन है, ये, अ, सभी रिएक्शन जो है वो, अ, इस स्ट्रेटोस्फीयर में हो रहा है। जैसा हमने पहले भी देखा कि स्ट्रेटोस्फीयर में नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के बहुत सारे आयंस हैं, ओ प्लस है, ओ टू प्लस है, साथ ओजोन है साथ में। तो ये सारी जो घटनाएँ हैं, विभिन्न जो क्रियाकलाप होती हैं, अ, वातावरण में, वो इसी, अ, के अंतर्गत आती हैं। ये सारी जो गैसेज हैं, आयंस हैं, वे इस क्षेत्र में उत्पन्न हो रहे हैं। अब हम यहाँ पर जानेंगे कि, अ, जो पृथ्वी का निम्नतर स्तर है या निम्न वायुमंडल वाला क्षेत्र होता है, अ, यहाँ पर बहुत सारे माइक्रोबायोलॉजिकल, अ, रिएक्शंस भी होते हैं। तो माइक्रोबायोलॉजिकल रिएक्शन से भी बहुत सारे नाइट्रस ऑक्साइड जैसे कुछ, अ, पार्ट जो है, कुछ यौगिक जो है वो बन रहे हैं। अब ये जो नाइट्रस ऑक्साइड होता है, ये जब नवजात ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है तो नाइट्रस ऑक्साइड रिएक्ट होता है नवजात ऑक्सीजन से तो बन जाता है नाइट्रिक ऑक्साइड। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि ये एक प्रदूषक गैस हो गया। तो एन टू ओ प्लस नवजात oxygen is equal to N O. तो ये सारी जो रिएक्शंस है जिसमें हम देख रहे हैं कि एन ओ, एन टू ओ, ये सारा जो बन रहा है या अलग-अलग प्रकार से, अ, ऑक्सीजन के आयंस बने, ये सभी प्रदूषण, अ, फैलाते हैं और ये सब भी, अ, कारण होते हैं ओजोन लेयर के डिप्लेशन का। नाइट्रोजन, अ, जो गैस होती है वो भी, अ, जब विकिरण को अवशोषित करती है तो विकिरण को अवशोषित करके ये भी नवजात या कह सकते हैं कि उत्तेजित नाइट्रोजन के दो परमाणु में विघटित होती है, N two is equal to N plus N. तो ये जो, अ, एन बना, ये एन वापस ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है और बनता है एन ओ, नाइट्रिक ऑक्साइड। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट होता है तो नाइट्रिक ऑक्साइड, ये सारी गैसेस यहाँ पे बन रही हैं। तो हमने देखा कि जो पूरा स्ट्रेटोस्फीयर है इसमें बहुत सारी ऐसी क्रियाएं हो रही हैं जिसकी वजह से, अ, कई प्रदूषक गैसें बन रही हैं। साथ ही हम देख रहे हैं कि ओजोन जो लेयर है उसके स्थायित्व के लिए ये सारी गैसें किस प्रकार सहायक भी हैं और कहीं-कहीं पर हम देख रहे हैं कि ये इनके डिप्लेशन का कारण भी बनती हैं। तो अगला जो स्तर है, अगला जो लेयर है, अ, वायुमंडल, अ, पृथ्वी के ऊपर जो भी सतह हमने देखा, उसमें हम देखेंगे मीजोस्फीयर या मध्य मंडल।
इसे हम आयनोस्फीयर भी कहते हैं या इसके कुछ पार्ट को लेकर आयनोस्फीयर भी बना होता है। तो इसमें बहुत सारे जो गैसेस होती हैं वो आयनिक होती हैं, आयनिक अवस्था में होती हैं। इस वजह से इस लेयर में आयनोस्फीयर नाम भी कभी-कभी इसका लिया जाता है। यहाँ पर हम जब मध्यमंडल की बात करते हैं तो वहाँ भी बहुत सारे आयन्स हैं, इसलिए उसको हम आयनोस्फीयर का कुछ पार्ट कह सकते हैं। वैसे ही जो आयनोस्फीयर के अंतर्गत जो आयन्स होते हैं, बहुत सारे आयनिक रिएक्शंस यहाँ पे हमको देखने को मिलती है। चूँकि ये सारे जो आयनिक रिएक्शंस होते हैं ये आयनों के कारण होती हैं, तो इनमें कुछ रिएक्शंस को हम यहाँ पे जानेंगे। जैसे ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन जब O2 plus ion से रिएक्ट होता है तो ये बनता है O2 plus plus oxygen नवजात परमाणु। यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन नवजात परमाणु है, ये ऑक्सीजन का नवजात परमाणु जब नाइट्रोजन से रिएक्ट होता है तो नाइट्रोनियम आयन बनता है, यानी NO plus. तो ये NO plus बना और इसके साथ नाइट्रोजन का जो एक नवजात नाइट्रोजन परमाणु हम इसे कह सकते हैं, ये बनता है। इसी तरह से जो N2 plus है या ऑक्सीजन है, यानी N2 plus ion और ऑक्सीजन जब रिएक्ट होते हैं तो नाइट्रोजन गैस बनता है और O2 plus ion बनता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं जितने भी रिएक्शन है कहीं ना कहीं यहाँ पर आयन्स या तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं ये आयन अभिकारक है और कहीं ना कहीं यहाँ पर आयन उत्पन्न भी हो रहा है, यानी आयन उत्पाद के रूप में भी है। तो ये एक आयनिक रिएक्शन वाला पूरा क्षेत्र हो गया। अगला हम देखेंगे थर्मोस्फीयर। तो ये भी आयनोस्फीयर का थोड़ा सा पार्ट बनाता है। तो यहाँ पर आयनोस्फीयर का ही एक भाग इसे हम कह सकते हैं। तो यहाँ भी बहुत सारे अणु परमाणु जो गैस होते हैं, अणु जितने भी गैसेस होते हैं उनके अणु हैं, परमाणु हैं, वो आयनिक रूप में देखे जाते हैं। तो बहुत सारे जो रिएक्शंस होती हैं, रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, वो इन्हीं स्पीशीज़ के कारण, यानी जो आयनिक स्पीशीज़ होती हैं, जैसे ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, इनमें या नाइट्रिक ऑक्साइड है जिसे हम नाइट्रोनियम आयन यानी NO plus यदि है तो नाइट्रोनियम आयन कहेंगे, ये सारे आयन्स यहाँ पर बनते हैं। तो इसका भी कुछ क्षेत्र जो है वो थर्मोस्फीयर का या आयनोस्फीयर में के रूप में जाना जाता है। अब हम प्रदूषण शब्द जो है वो कहाँ से उत्पन्न हुआ या इसका क्या अर्थ है, इसको जानेंगे। प्रदूषण यानी पॉल्यूशन। पॉल्यूशन शब्द की जो उत्पत्ति है वो लैटिन भाषा के पॉल्यूशनेम शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है गंदा करना या अपवित्र करना। तो ये जो शब्द होता है इसका जो हिंदी अर्थ है, इसी से हम बहुत सारी चीज़ें समझ पा रहे हैं कि यदि हम किसी आसपास के अपने जो क्षेत्र है उसे हम गंदा करते हैं या हम अपवित्र करते हैं, किसी भी घटक के वजह से वह हो सकता है, इसे हम पॉल्यूशन कहेंगे। या अपने आसपास होने वाली जितनी भी अवांछनीय घटनाएँ होती हैं, चाहे वो मानवीकृत हो, चाहे वो प्राकृतिक घटनाओं की वजह से हो रहा हो, ये सभी जो है वो प्रदूषण के अंतर्गत आता है। तो यहाँ हम एक छोटा सा रेखा चित्र देखेंगे जिसकी वजह से प्रदूषण के स्रोत क्या है या प्रदूषण कैसे हो रहा है, इसको थोड़ा सा समझेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं प्रदूषक का जो स्रोत है। तो ये जो प्रदूषक का स्रोत है, ये प्रदूषक का स्रोत क्या-क्या हो सकता है? मनुष्य हो सकते हैं, जल, वायु, कहीं से भी ये प्रदूषण हो सकता है। अब जब ये जल वायु की वजह से ये प्रदूषण जो है, प्रदूषक जो है वो फैलता है वायुमंडल में या पर्यावरण में प्रवेश होता है, तो ये पर्यावरण में जब प्रवेश करेगा तो इस तरह से प्रदूषण फैलता है और पूरा जो पर्यावरण है वो प्रदूषित होगा, चाहे वो कोई भी माध्यम से हो सकता है। इसी तरह यदि मनुष्य की कुछ क्रियाकलाप है, कई बार मनुष्य की क्रियाकलाप की वजह से ये ज़मीन में बिगड़ जाते हैं, ज़मीन में फैल जाते हैं और इसकी वजह से भी ये पर्यावरण को हानि पहुंचाते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि प्रदूषक के जो स्रोत है वो किसी भी माध्यम से पूरे वातावरण में फैल सकता है और जिसकी वजह से पर्यावरण प्रदूषित हो सकता है। तो जब हम जैव मंडल के भौतिक वातावरण की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें तीन अलग-अलग क्षेत्र प्राप्त होते हैं, जिसे हम वायुमंडल, जलमंडल या स्थलमंडल के नाम से जानते हैं। प्रदूषण का अध्ययन भी हम इसी तीन क्षेत्र के अंतर्गत ही करते हैं जनरली। जैसे अगर हम वायुमंडल से संबंधित बात करें या प्रदूषण अवांछनीय परिवर्तन की बात करें तो यहाँ वायु प्रदूषण या एयर पॉल्यूशन होगा। यदि हम जलमंडल के आधार पर देखें तो जल प्रदूषण होगा और इसे हम वाटर पॉल्यूशन कहते हैं। यहाँ पर स्थल मंडल के अंतर्गत यदि हम देखें तो यहाँ मृदा प्रदूषण या सॉइल पोल्यूशन की बात हम करेंगे। तो यहाँ इस पूरे अध्याय में हम इन्हीं घटनाओं के बारे में, इन्हीं प्रकार के जो प्रदूषण हैं उनके बारे में जानेंगे। ये प्रदूषण कैसे फैलते हैं, इनके स्रोत क्या हैं, कैसे इसे रोका जा सकता है, कौन-कौन से रासायनिक अभिक्रियाएं इसके अंतर्गत होती है और इनकी वजह से किस तरह से पर्यावरणीय प्रदूषण पूरे फैल रहा है और कैसे ये पूरा मानव जाति को और प्रभावित कर रहा है, आसपास के जीव जंतु, पेड़ पौधों को प्रभावित कर रहा है, इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे एयर पॉल्यूशन या वायु प्रदूषण।
तो जैसा हम देखते हैं कि पूरे जो जीव हैं, जीवों की वजह से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ये पूरे वायुमंडल में फैला हुआ है और आपस में संतुलित भी है। जैसे जीवों के द्वारा यदि श्वसन की क्रिया होती है तो यहाँ पर यदि हम मनुष्य की या जीव जंतुओं की बात करें तो जब ये श्वसन की क्रिया करते हैं तो इस श्वसन की क्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड निकलकर वायुमंडल में फैल जाती है और ऑक्सीजन जीवधारी लगातार वायुमंडल से ग्रहण भी करते जाते हैं। तो लगातार हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन जो है वो ग्रहण किया जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में निकाला जा रहा है जीवधारियों के द्वारा। और जो हरे पेड़ पौधे होते हैं ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, तो इस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ये ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जल आपस में क्रिया करके यहाँ कार्बोहाइड्रेट बनता है और ऑक्सीजन गैस निकलती है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि पेड़ पौधों के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड लिया जा रहा है और जीवधारी जिसमें मनुष्य है, जीव जंतु, उनके द्वारा ऑक्सीजन गैस लिया जा रहा है। लेकिन दोनों ही स्थिति में हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो संतुलन है वो बना हुआ है। तो मनुष्य जो है वो बहुत सारी ऐसी क्रियाकलाप करते हैं जिसकी वजह से ये संतुलन लगातार नष्ट भी हो रहा है, या हम कह सकते हैं बहुत सारी प्राकृतिक घटनाएँ भी आसपास हो रही हैं जिसकी वजह से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो संतुलन है वो लगातार बिगड़ता जा रहा है। तो ये जो गैसेस हैं जो अभी संतुलित अवस्था में हैं, चाहे वो पेड़ पौधों की वजह से हो या मनुष्य या जीव जंतु की वजह से हो, धीरे-धीरे हम देख रहे हैं कि इसमें लगातार असंतुलन बढ़ रहा है और यही वायु प्रदूषण का कारण भी बनता जा रहा है। तो जब हम वायु प्रदूषण को परिभाषित करेंगे तो वायु में बहुत सारे जो अनैच्छिक गैसेस है, जैसा हमने देखा कि अनैच्छिक गैसेस में कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रिक ऑक्साइड है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ये सारी गैसेस होती हैं। और बहुत सारे ऐसे पार्टिकल्स होते हैं, कुछ कणिकाएँ होती है, जैसे यदि कार्बन पार्टिकल की बात करें, इसकी मात्रा यदि वायु में लगातार बढ़ती जाएगी, चूँकि ये सारे जो पदार्थ हैं, कणिकाएँ हैं हो चाहे गैसेस हों प्रदूषक, ये सब जब अपने क्वांटिटी से जितना इसका मान होना चाहिए उस मान से यदि ये मान ज़्यादा हो जाएगा पूरे वातावरण में तो वायु प्रदूषण होता है। तो वायु प्रदूषण जो है, वायु में होने वाला जो अनैच्छिक गैसेस होती हैं, वह अनैच्छिक गैसों तथा कणिकाओं, इसके द्वारा यानी सांद्रण में वृद्धि हो रही है, पूरे वायुमंडल में इनके सांद्रण में वृद्धि होगी, तो इसके सांद्रण में जब अधिक वृद्धि होती है तो वायु प्रदूषण होता है। वायु प्रदूषण के जो स्रोत हैं उसके बारे में यदि हम देखें तो बहुत सारे कारण हैं मानवीय क्रियाकलाप द्वारा भी और कुछ प्राकृतिक भी, जो कि वायु प्रदूषण का कारण बनते हैं। जैसे हम यदि प्राकृतिक क्रियाओं की बात करें तो इसमें ज्वालामुखी का फटना या वनों में आग लगना जिसे हम दावानल कहते हैं, या वनस्पतियों से क्या वाष्पोत्सर्जन, ये भी अपने आप ही होता है। और बहुत सारे ऐसे कार्बनिक यौगिक होते हैं, इनकी वजह से भी प्रदूषक जो गैसेस होती हैं वो वायुमंडल में प्रवेश करती हैं। कई बार हम देखते हैं कि कोई भी कार्बनिक पदार्थ जो है वो लगातार सड़ता जाता है और उसके सड़ने से बहुत सारे बैक्टीरिया जो है वो फैलते हैं और इनकी वजह से वायु प्रदूषण फैलता है। तो वायु प्रदूषण की वजह से बहुत सारी जो गैसेस हैं वो लगातार उनका जो सांद्रण है वो वायु में बढ़ता जा रहा है और जो कि वायु प्रदूषण का कारण बन रहे हैं। कई मानवीय क्रियाकलाप भी हैं, जैसे कि ऑटोमोबाइल का क्षेत्र है, मान लीजिए वाहन है, उनसे निकलने वाली जो गैसेस होती है उसमें जो उपयोग होने वाला ईंधन है उसका जब दहन होता है तो भी बहुत सारी गैसेस निकलती हैं। बहुत सारे उद्योग हैं जिससे बहुत सारी गैसेस, अपशिष्ट गैस जो है वो निकलती हैं। कई ईंधन हैं जो घरों में भी उपयोग में लाए जाते हैं या कई दूसरे जो क्रियाकलाप है उसमें भी कई ईंधनों का प्रयोग होता है। इसमें भी बहुत सारे ईंधनों का जलना होता है और उसकी वजह से बहुत सारे जो प्रदूषक गैसेस है वो निकलती हैं। तो वायु प्रदूषक जो है वो मुख्य रूप से यदि हम इसे कैटेगराइज करें, वर्गीकृत करें, तो ये दो भाग में वर्गीकृत होगा। एक है गैसीय प्रदूषक और दूसरा है कणीय प्रदूषक। नाम से ही स्पष्ट है गैसीय प्रदूषक, तो इसमें इसके अंतर्गत सभी गैसेस होती हैं। ये जो गैसेस हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं, किन-किन तत्वों से होती हैं वो देखेंगे। जैसे सल्फर का, नाइट्रोजन का या कार्बन के जितने भी ऑक्साइड्स हैं ये सारे प्रदूषक गैसेस के अंतर्गत आते हैं। साथ ही हाइड्रोकार्बन, H2S या मीथेन या बहुत सारे ऑक्सीडेंट्स, ओजोन, ये सारे भी प्रदूषक गैसेस के अंतर्गत, या इसे हम गैसीय प्रदूषक भी कहते हैं। कड़ी जो प्रदूषक होते हैं इसके अंतर्गत धुआँ है या धूल है, इस तरह से जो धूम्र जिसे हम कहते हैं, कोहरा, ये धुंध या पूरा जो कोहरा जब फैलता है तो उसमें भी बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, प्रदूषक पार्टिकल होते हैं, कण होते हैं, जिसकी वजह से प्रदूषण फैलता है। जो वायु प्रदूषण होता है उसको हम कई प्रकार से वर्गीकृत करते हैं। तो जैसे इसे हम वायु प्रदूषक को यदि अलग-अलग प्रकार से वर्गीकृत किया जाए तो ये दो प्रकार के होते हैं वायु प्रदूषक, तो प्राथमिक वायु प्रदूषक और द्वितीयक वायु प्रदूषक। तो ये जो प्राथमिक वायु प्रदूषक होते हैं ये क्या होते हैं?
प्राथमिक जो वायु प्रदूषक होते हैं ये मुख्य रूप से प्राकृतिक घटनाओं द्वारा या मानवीय क्रियाकलापों द्वारा इस प्रकार के प्रदूषक सीधे ही वायु को प्रदूषित करते हैं, जिसे हम कहेंगे वायु प्रदूषक। यानी ये डायरेक्टली अपने आसपास के इन्वायरमेंट को, पर्यावरण को प्रभावित करते हैं या आसपास के वायु का जो पूरा क्षेत्र है उसको ये प्रभावित करते हैं। तो इसमें बहुत सारी ऐसे गैसेस होती हैं जैसे कि carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitric oxide, nitrogen dioxide या बहुत सारे जो पार्टिकल्स हैं, बहुत सारे सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे हाइड्रोकार्बन होते हैं, ये सब डायरेक्टली वायु को प्रभावित करते हैं, चाहे वो मानवीय क्रियाकलाप द्वारा हो, चाहे वो प्राकृतिक घटनाओं से उत्पन्न गैसेस हो। तो इसे हम प्राथमिक प्रदूषक के अंतर्गत या प्राथमिक वायु प्रदूषक के अंतर्गत रखते हैं। दूसरा हम देखेंगे द्वितीयक वायु प्रदूषक। ये जो द्वितीयक वायु प्रदूषक होता है ये ऐसे वायु प्रदूषक होते हैं जो कि वायुमंडल में पहले से प्रेजेंट जो प्रदूषक है उनके परस्पर रासायनिक क्रिया के कारण बनते हैं। यानी जो पहले से वायुमंडल में कुछ गैसेस हैं और वहाँ पर इनके वजह से, इनके साथ क्रिया करके ये अलग तरह का एक प्रदूषक बना लेते हैं और इसकी वजह से पूरा वायुमंडल प्रभावित होता है। तो यहाँ पर ये जो प्रदूषक है वो कहे जाएंगे द्वितीयक वायु प्रदूषक। तो ये जो द्वितीयक वायु प्रदूषक होते हैं इनका वायुमंडल में पहले से कोई अस्तित्व नहीं होता है। ये जो वायु में प्रेजेंट जो दूसरी गैसेस है उनसे ये रिएक्ट होकर के उनके द्वारा जब ये क्रिया कर लेते हैं तो उनसे क्रिया करके ये नई तरह के कुछ प्रदूषक को उत्पन्न करते हैं, जिसकी वजह से पूरा वायुमंडल प्रभावित होता है। यहाँ पर हम सल्फर ट्राइऑक्साइड या सल्फ्यूरिक अम्ल का उदाहरण देखेंगे कि सल्फ्यूरिक अम्ल कैसे बना। तो वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड पहले से प्रेजेंट है, ये जब ऑक्सीकृत हो रहा है तो ये बनाता है सल्फर ट्राइऑक्साइड। अब ये जो सल्फर ट्राइऑक्साइड है ये जल से क्रिया करता है तो बनता है H two S O four. तो हम ये कह सकते हैं कि वायुमंडल में पहले से जो सल्फर डाइऑक्साइड प्रेजेंट है ये यहाँ पर प्राथमिक प्रदूषक है। अब ये सल्फर डाइऑक्साइड परिवर्तित होता है सल्फर ट्राइऑक्साइड में, तो ये कहलाएगा सल्फर ट्राइऑक्साइड जो है ये सल्फर ट्राइऑक्साइड कहलाएगा द्वितीयक प्रदूषक, जो पहले से पूरे वातावरण में नहीं था लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड की क्रियाओं के कारण सल्फर ट्राइऑक्साइड यहाँ पर बना। और ये जो सल्फर ट्राइऑक्साइड है जब ये जल से क्रिया करता है तो सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है। तो यहाँ जो सल्फ्यूरिक अम्ल बना या सल्फर ट्राइऑक्साइड बना ये द्वितीयक प्रदूषक होते हैं। यहाँ हम कुछ और एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे प्रकृति में पहले से यदि नाइट्रिक ऑक्साइड प्रेजेंट है, ये नाइट्रिक ऑक्साइड जब ऑक्सीजन से क्रिया करते हैं तो नाइट्रिक ऑक्साइड पहले से प्रेजेंट है, वायु में है, तो ये प्राथमिक प्रदूषक होगा। जब ये ऑक्सीजन से क्रिया करता है यानी NO प्लस ऑक्सीजन, तो ये बन जाता है NO2। तो NO2 जो है वो यहाँ पर द्वितीयक प्रदूषक की तरह कार्य करता है। अब जब ये नाइट्रिक ऑक्साइड नाइट्रोजन से रिएक्ट करता है तो नाइट्रोजन से क्रिया करने के बाद ये फिर से एक दूसरे द्वितीयक प्रदूषक में परिवर्तित हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड N2O। तो NO plus N2 is equal to N2O। तो यहाँ पर ये NO2 जो बना वो फिर से हाफ ऑक्सीजन और जल से क्रिया करता है और बनाता है नाइट्रिक अम्ल। तो ये जो नाइट्रिक अम्ल है ये भी एक बहुत अधिक कारण होता है अम्ल वर्षा का। तो अम्ल वर्षा जो है इन्हीं सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल की वजह से ही होती है और ये कह सकते हैं अम्ल वर्षा जो है वो वायु प्रदूषण का ही एक दुष्प्रभाव होता है, जिसे हम और डिटेल में समझेंगे।